ओम शैंती, हम सब जब देवियों की महिमा करते हैं, तो बड़ी प्यार से दो शब्द यूज़ करते हैं, एक उनको मा कहते हैं, और दूसरा उनको शक्ति कहते हैं, Mother and Power, क्या ये दो अलग-अलग शब्द हैं या इन दोनों का कोई connection है, अश्ट भुझादारी देविया, अर्थात आत्मा की अश्ट शक्तियां, जैसे सामना करने की शक्ति, समाने की शक्ति, साक्षी होने की शक्ति, निर्णे लेने की शक्ति, सहयोग देने की शक्ति, कितनी स सारी शक्तिया हैं, आज हमें कोई शक्ति कम है, कोई शक्ति थोड़ी जादा है, और कोई शक्ति का तो हम उपयोग ही नहीं कर रहे हैं, और कोई शक्ति के लिए हमने मानना शुरू किया, जब हम ऐसा कहते हैं, तो वो शक्ति हमारे अंदर थोड़ी सी कम होती जाती है, और हमें लगता है, जीवन चल रहे हैं, इत्स ओके, नहीं अजिस्ट किया तो नहीं किया, लेकिन शक्ति मा है, अगर हमने उस पावर को अपने अंदर से खतम कर दिया या यूस करना बंद कर दिया, तो आत्मा की नचरिंग खतम हो जाएगी, आत्मा को पालना देने वाली वो शक्ति खतम हो जाएगी, आत्मा को स्ट्रॉंग बनाने वाली वो शक्ति खतम हो जाएगी, इसलिए जब हम कि मेरे पास वो शक्ति नहीं है, we need to remind ourselves, हम अपनी nourishment को खतम कर रहे हैं, क्योंकि माँ बच्चे को नरिश करती है, जिस बच्चे की माँ नहीं, तो उस बच्चे को वो पालना, वो प्यार, वो unconditional love, वो नरिश्मेंट नहीं मिलता है, तो शक्ति हमारी माँ है, शक्ति मतलब सिरफ जो देवी की हम पूजा कर रहे हैं, वो नहीं, हमारे अंदर की हर शक्ति हमारी माँ है, तो उसको ये नहीं कहना कि मेरे पास वो माँ नहीं है, वो शक्ति को इमर्ज करो, and let the power nurture you and empower you, और जितना वो शक्ति हमारे अंदर इमर्ज होगी, वो सिरफ हमारी पालना नहीं करेगी, हमारे से और उनको भी nurture करेगी, और इसलिए वो मा का गायन है, क्योंकि वो मा सबको nurture करती है, लेकिन सबसे पहले वो शक्ति हमें खुद को nurture करती है, तो पिछली बार हमने देखा, power to withdraw, detach, मतलब किसी भी situation से पहले, detach हो जाओ, उसकी energy का effect हम पर नहीं आए, तो फिर क्या easy हो गया, let go करना easy हुआ, कि छोटी छोटी बाते, पुरानी बाते, लोगों का व्यवहार, यहां नहीं रहता, I let go, guilt, अपने आप से नाराजगी, पकड़ के नहीं रखी, let go कर दिया, जब हमने वो किया, तो सेहन करना, natural होने लगा, सेहन करना नहीं पड़ा, आज हम गिनते हैं, कि सेहन करना पड़ता है, इसका भी सेहन करना पड़ता है, सेहन करना नहीं पड़ेगा जब let go किया लोगों की energy से withdraw किया तो सेहन तो natural हो गया और जब ये तीन शक्तिया हमारे अंदर आती है power to withdraw, power to let go, power to tolerate तो चौथी शक्ति अपने आप इमर्ज हो जाती है और वो है power to accept, समाने की शक्ति आज आत्मा जब कमजोर होती है तो उसकी इच्छाएं खतम नहीं होती, expectations खतम नहीं होती यहां तक कि हम समझते हैं कि expect करना तो normal है आप एक्षाओं की list लंबी होती जा रही है और जितनी expectations बढ़ती जाएंगी soul power will start depleting और इसलिए जब हम meditation करते हैं रो spiritual study करते हैं जो सबसे पहला sign हमें दिखाई देता है कि जब आत्मा की power बढ़ती है, expectation घटती है and power to accept बढ़ता है power to accept मतलब क्या? क्योंकि उसका सही अर्थ में उसको लेना है कई बार हमें लगता है कि accept मतलब रठीक है, कुछ नहीं किसी को बोलो, सबको accept करो बात जैसी है वैसे उसको छोड़ दो, लोग जो कर रहे हैं उनको करने दो, ऐसे तो नहीं चलेगा ना हमारा घर चलेगा, ना हमारा office चलेगा, ना हमारी स्रिष्टी चलेगी लेकिन power to accept मतलब क्या, परिस्तिती अलग-अलग होगे, लोगों के संसकार अलग-अलग होगे दिखेंगे, it's here, we can see it, वो दिखेगा, उसको ठीक भी करना है लेकिन जिसको हम ठीक नहीं कर सकते, उसको ठीक करने के लिए एक ही चीज़ करनी है यहां उसके बारे में चिंतन करना नहीं, उस problem को यहां रहने देना, उस problem को यहां नहीं लाना क्योंकि अगर उस problem को यहां ले आए और सोचने लग गए, क्यों, क्या, कैसे, ऐसे, कैसे और उनके बारे में पर-चिंतन, negative thinking करते गए, because that situation and that person is not matching our expectations तो जब हम उनके बारे में इस तरह से चिंतन करते हैं, तो हमारी negative vibrations उन तक पहुंचती है पहले यहां create हो जाती है, फिर वहां जाती है, तो जो वो problem होती है, या वो जो behavior होता है, वो जितना था, उतना नहीं रहता, वो और बढ़ जाता है तो we become responsible to escalate the problem, to escalate the behavior of the other person लेकिन अगर हम accept करते हैं, accept मतलब हम उनके उस व्यवहार के बारे में, और हम उस situation की जो problem है, उसके बारे में या चिंतन नहीं करते हम stable रहते हैं, हम accept करते हैं, this is how it is, यह बात अभी ऐसी है, और next understand, हम यह चिंतन करते हैं, अब क्या करना है तो problem के बारे में चिंतन नहीं, समस्या के बारे में सोचना नहीं, क्यों क्या कैसे नहीं सोचना, लेकिन यह सोचना अब क्या करना है तो समस्या का चिंतन नहीं, समाधान का चिंतन, problem का चिंतन नहीं, solution का चिंतन, क्योंकि वो बात को तो हमने accept कर लिया है, कि ये बात है, which means not thinking of what it is now, but thinking of what we have to do for it. कुछ चीजों को हम बदल सकेंगे, कुछ बातों का solution निकलाता है, कोई जीवन में कुछ ऐसी बाते होती है, जिसका कोई समाधान नहीं है, वो बात है, जैसे बड़ी बाते, घर में कोई शरीर छोड़ता है, there is a death in the family, इसका कोई solution नहीं है, इस सबसे बड़ी बात होती है किसी के जीवन के लिए, लेकिन उस परिस्थिती में भी कैसा सोचना है, अगर हम उस परिस्थिती को भी एक रॉंग चिंतन की तरफ ले गए, तो हम बहुत एनरजी डिप्लीट करते हैं, जिरफ अपनी नहीं, अपने आसपास के लोगों की नहीं, लेकिन जो आत्मा आगे गई ह उसको भी हम नेगिटेव एनरजी भेजते हैं, so we need to understand the power to accept, power to accept समाने की शक्ती, मतलब बातों को समा लो, ना उसके बारे में चिंतन करो, ना उसको इधर उधर फैलाओ, accept it and now work on it, जो बातों को समा लेगा, accept कर लेगा, उसके अंदर संतुष्टता, contentment, आज हम अपने आपक चेक करे, सब कुछ है, achieve भी कर लिया, घर में भी सब perfect है, लेकिन सब होने के बाद भी हम में से majority लोग कहते हैं, लेकिन अंदर कुछ खाली-खाली है, वो contentment कहां से आएगा, contentment, संतुष्टा is not based on हमारे पास बाहर कितना perfect है, सब कुछ आपकी life में अगर perfect हो, आपका काम, आ भी contentment नहीं होगी, अगर आत्मा की शक्ती घटी होई है, और अगर कुछ भी perfect नहीं हो, लेकिन अंदर आत्मा की शक्ती बड़ी होई है, you are a contented soul, और इसलिए समाने की शक्ती का प्रतीक, संतुष्टा की देवी, कि जहां समाने की शक्ती है, वहां संतुष्टा, contentment साथ साथ जाती है, क्योंकि आप किसी भी बात पर प्रश्ण नहीं उठाते, तो आप उस बात से संतुष्ट है, किसी व्यक्ती के व्यवहार पर प्रश्ण नहीं उठाते, आप उनके साथ संतुष्ट है, आप अपने आगे नहीं बढ़ना है, लेकिन इस present moment तक हमारे पास जो है, हमारे साथ जो है, हम संतुष्ट है, next moment हम और महनत करेंगे, संतोशी मा के हाथ में चावल की कठोरी दिखाते हैं, which means जो आत्मा संतुष्ट है, accept करती है, वो अलग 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 चावल के दानों को भी इकठे जोड कर सबको प्यार से संभाल कर चलती है, means different people, different संसकार्स, हर दाना अलग है, लेकिन फिर भी सारे इकठे हैं, क्योंकि वो देवी, वो शक्ती, उन सबको accept करती है, और वो ही चावल के दाने, जिनको वो accept करती है, वो उसको nourishment भी देते हैं, क्योंकि वो खाना है, वो चावल है, nourishment दे रहा है, तो हमारी ही समाने की शक्ती, हमें ही nourishment देती है, सबको जोड के रखती है, और वो nourishment फिर हम औरों को भी देते हैं, तो अगले 24 hours, हमें ये practice करना है, बातें आएंगी, लोग अलग-अलग व्यवहार करेंगे, हमें समाधान भी करना है, आगे भी बढ़ना है, चीजों को ठीक भी करना है, लेकिन सब कुछ करने के लिए, पहले मन को silent रखना है, which means accept as it is, and now ready to change, तो अगले 24 घंटे, समाने की शक्ती, acceptance power का हम अभ्यास करेंगे, क्योंकि मैं आत्म शक्ती स्वरूप हो, मैं आत्म संतोशी मा की तरे संतुष्ट आत्म हूँ, इस स्वमान को लेकर अगले 24 घंटे हम अभ्यास करेंगे, उम्शाती